हलो दोस्तों, आज आपा जो गल कर रहे हैं, टैंथ क्लास दे चैप्टर 10 दे स्प्रिंट दे गल कर रहे हैं टैंजियंट्स, स्पर्ष रिखामा, मल्टीपल कुश्चन्स आने हैं, अबजेक्टिव कुश्चन्स आने हैं आपा डिटेलज गल करांगे, तो सबतों पहला आपा जो गल करनी है, स्पर्ष रिखामा दी स्पर्ष रिखा, टैंजियंट की हुंद है? The most important question is, what is tangent? जो रिखा चकर नू एक बिन्दू ते छूंदी या कट दी है A line which touch or intersect circle at one point is called tangent आ सरकल है, आ देखो इक दे कर रही है, ता एसु की बोल दे है? स्पर्ष रिखा बोल दे है, टैंजियंट बोल दे है नमबर एक, नमबर दो, जिस point ते ओट टच कर दी है कैन दा मतलब स्पर्ष रिखा, अते चकर दा संचा बिन्दू common point of tangent and circle, उस दो की बोल दे है स्पर्ष बिन्दू point of contact या point of tangency यह भी बोल दे है, बड़ा important है हुन जो important है, एक चकर दिया किन्या स्पर्ष रिखामा हुन दिया है a circle has how many tangents जो circle है, उस दे उपर जिन्ने point होंगे उन्या स्पर्ष रिखामा होंगे, उन्ने tangents होंगे ता एक circle दे उपर किन्ने points है first question is this, there are infinite points तो जिन्ने points होंगे, उन्या स्पर्ष रिखामा होंगे तो it means a circle has infinite tangent एक चकर दिया, अनन्त स्पर्ष रिखामा हुन दिया हान तीक, उस तो बात जिड़ा स्पर्ष रिखा, tangent matter करते है ओ point दी position दे matter करते है बिंदू दी स्थी ती, position of a point उस दे बड़ा matter करते है, how? हुने थे question मैं add कार रहे हा एक circle, एक चकर, पूरी सता नू किन्ने हिस्स्यां में चवांड़ा है a circle, divide the surface in how many parts? एक को दे अंदर ला एक को दे boundary आला, के रे आला, circumference आला एक बार ला, तिन्ने parts ता इत्थे position और फे जो points ने, जो points या positions ने, तिन्न होन गिया केड़ी केड़ी या फिर एक circle दे अंदर inside एक चकर दे उपर, आपा के रे ते बोल दन्या, on the circle एक चकर दे बार exterior या external तिन्ने position होन गिया हुन चकर दे अंदर तो कोई विए अगर एक point है तो किन्या स्पर्श्रेखा मां tangent जोग कर सकते हैं, कोई भी नी क्योंकि रेख है, वो extend हो जो नाल दी नाल तो एदा मतलब कोई स्पर्श्रेखा नहीं हैगी 0 स्पर्श्रेख है अगर point चकर दे उपर है suppose आ रहे हैं ता एक point ते एक time ते सिरफ एक स्पर्श्रेखा खिची जा सक दिया, only one tangent can be drawn अगर चकर दे बार है भी दो point बार है then एक time ते दो स्पर्श्रेखा मा खिची जा सकती है तो ए जड़ा आपपा tangent दे गल किती है आपपा tangent दे position जे अकॉर्डिंग गल किती है कि अगर point चकर दे अंदर है अगर point चकर दे उपर है circle दे उपर है अगर point चकर दे बार है अगर थोड़ा दा हो रहा है इसनों अगर collaborate कर रहा है इसनों अगर देखिए आपपानू clear लोड़ा स्पर्श्रेखा नहीं हैगी तक कोश्य नहीं आ गया जेडी रेखा चकर नूं दो बिंदुआं ते कट दी है उसनों की बोल दे है छेड़क रेखा छेड़क second ता जड़ी आ रेखा है इन्हों second बोल दे है छेड़क रेखा बोल दे है एथे तो अगर माइंड चे confusion आनी है कि यहार रेता जीवा भी है क्योंकि अगर आपा code बना माँग एक circle दी ओ भी है code जीवा अते छेड़क रेखा सिरफ एकको फरक है आ रेखा है एन लाइन है जिन्हों आपा दोनों साइड तो की कर सकदे है extend कर सकदे है ते आहा रेखा खंड है this is line segment सिरफ इनक फरक है आपने को लेकिया है line segment है बस एस चीज़ते आपा थोड़ा थे हूँ ते आर रखने ए चीज़ा difference है ता उस तो बाद हुन जेड़ी आपा इस ते आरे है point ते यह ता होगी first position हुन एथे आपा गल कर चुके है कि अगर चकर दे उपर एक point है ता उथे एक स्पर्ष रखा खिची जा सक दिया we can draw one tangent from a point on the circle ता एथे अपने को लेकिया result है की result है आपा उस ते गल कर दिया result की कहना है अगर केंदर नू स्पर्ष बिंदू नाल मिला दिये केंदर नू स्पर्ष बिंदू नाल इफ वी join center with point of contact नाल मिला दिये ता ए एदे उपते लंब होनी है एथे 90 डिगरी ता कोन बनाऊगी है लंब होगी O A X Y एक तकी है X Y एक स्पर्ष रेख है it is a tangent A स्पर्ष बिंदू है point of contact O चक्करदा के इंदर है it is a center ता जोदो फिर आप वाँ O A नू मिला मांगे और X Y ते लंब होगी perpendicular होगी ठीक होनगे एनू ता आप वर्ड बुदेता स्पर्ष रेखा tangent जेड़ी O A है नो डाउट है अर्दव्यास है रेडियस है पर स्पर्ष रेखा दी definition देविट terminology वेचे यनू की बोल दे है यनू बोल दे अभी लंब एक निया वर्ड है तो अड़ली normal की बोल दे नू अभी लंब normal ता जड़ा O A है जो दो स्पर्ष बिंदू तो हूँ ए एदा की बंजू normal बंजू ता ये कह सकते हैं अगर नॉर्मल है आँ tangent है आँ अभी लंब है ते आँ की ये स्पर्ष रेख है एक का पर थर्ड रिजल्ट किता सी चकर दे बारी बिंदू तो दो स्पर्ष रेख हामा खिचिया जा सकती है ते आपनी थियोर्म जिमें पहला रिजल्ट है दुज़ा रिजल्ट है दुज़ी थियोर्म की कहन दी है कि ए दोने स्पर्ष रेख हामा की होंगिया बरापर होंगिया लंबाई दे विच अगर ए हे 5 cm है तो ए भी 5 cm होनी है ए 10 है तो ए भी 10 होनी है ए 7, 7 है तो ए भी की होनी है 7 cm होनी है तो ए ता सी थोड़ी जी थियोरी अपनी सपर्ष रिखामा दे नाल रिलेक्टर हुन मैं कुछ को questioning से गाल कारता चोछड़े questioning से आपका क्योंकि इस theory दे विच्चोMy कुछ के क्योंकि सभतों वड़ी गाल पता है किया सपर्ष रिखामा दी जेड़े एरे results लेना ओð ठ्योर्वdog 2010 लेना उस standard results कि मैं आपका देखते हैं मैं कोशन लिख रहे हैं थे छोटा जा, बिंदू क्यूं तो एक चक्कर दी स्पर्श रेखा दी लंबाई, बिंदू क्यूं तो एक स्पर्श रेखा दी लंबाई, शावी सेंटीमिटर, अते केंदर तो क्यूं दी दूरी, पच्ची सेंटीमिटर हैं, चक्कर दा अर्थव्यास पता करो, from a point Q, लेंद आफ टेंजन दी 24 सेंटीमिटर, from a point Q, बिंदू क्यूं तो एक स्पर्श रेखा दी लंबाई, शावी सेंटीमिटर है, लेंद आफ टेंजन दी दूरी, केंदर सपोज आ रहा हो, and the distance of center from Q वो किनी ये 25 cm है अर्द व्यास पता करने आ 90 degree आ गया जड़िया पगल किती सी अभी लंबाली 90 degree दी हुन 90 degree दे समने हमेशा करन होंदे बस तिकों दी विच एक लियाद रखियो तो पाइथागोरस अपलाई हो जो hypotenuse perpendicular square प्लस बेस square या करन दी दो बराबर लंबदी दो प्लस अदार दी दो करन पच्ची हो गया लंबदार कोई फरक नहीं पहनदा perpendicular बेस ना किसे नों भी कुछ भी मान सकते हो आ अर्द व्यास हो गया solve करिए 600 पच्ची एनू गुना करागे 576 तो आर स्केर आ गया जी 600 पच्ची माइनस 576 उननजा 72 तो रेडियस किनना आ गया 7 cm एस टाइब दे कोशन है देखो ते तेने चीज़ा ने स्पर्श रेखा दी लंब़ाई अर्द व्यास ते केंदर तो दूरी तेने चीज़ा ने तेने चीज़ा तो तो दो देंगे स्पर्श रेखा दी लंबाई दूरी दे के अर्द व्यास कड़नू कहा सकते है अर्द व्यास स्पर्श रेखा दी लंबाई दे के दूरी कड़नू कहा सकते है अर्द व्यास ते दूरी दे के स्पर्श्रेखा दी लंबाई कड़नों कह सक दिया है यह डिपेंड कारते है पेपर सेट रहते हैं अगर दो स्पर्श्रेखामा ने पीए और पीबी पीए रहते पीबी दो टेंजियट ने ओ के इंदर है सेंटर है यह अपा मिलाता हुँँ देखोते हैं ना आणबे आणबे यह पूरी की बनगी चतरपुझ बनगी क्वाडिलेटरल बनगी ते चारा दा जोड किनना हुँँदा है 360 अंगल A मैं शॉट्स लिख रहे हैं अंगल O अंगल B 360 आणबे 90 90 दिस इस अलसो 90 यह आगया 180 180 तो 360 माइनस 180 आगया तो इदा मतलब इनना दोहां दा जेड़ा प्लस है ओ 180 है या यह दोने संपूरक ने सप्लिमेंटरी ने ता की है देखो इफ PA and PB are tangent O is the center तो अंगल मेड between tangent is a supplementary to the angle made at the center मतलब PA अते PB दो स्पर्श रिखा माने ते उनना दे विचकारला कौन स्पर्श बिंदुआं दोहारा केंदर ते बने कौन दा संपूरक होंदा है यह direct result है अग्जाम जो multiple questions कि में आऊँगा देखो आ 110 देता आ कड़नू कहता आ 40 देता आ कड़नू कहता आ उरेस पर्श रिखा माने होन इनना दोहांदा जोड 180 आ 110 है आ किनना रह गया 70 रह गया अपा 180 जो कटा आँगे सेम इनना दोहांदा जोड 140 sorry 180 40 कटा आथा पिछे किनना बाज गया 140 अग्ला result next है अपने को ले आज स्पर्श रिखा में स्पर्श रिखामा दे विचका आजड़ा बारी बिंदू होनदा है अते केंदर जदो इननू मिलादांगे ताहिदी खासियत इनना दोनना कोनना दोपाज खुंदा है इनना दोनना कोनना अद्दा करदन दै केंदा मतलब अगर आप पूरा 100 है ता उरे किनना किनना रह जुगा पंजाब पंजाब कलियर है आज 100 है ता 80 होगा ता एक किनना किनना रह जुगा चाली चाली अग्जाम कोश्चन देखो टी पॉइंट पे एक बार टी पी टी क्यू स्पर्ष रिखामाने कोश्चन है मैं ले रहे हैं एंगल पी टी क्यू 80 डिगरी है ता एंगल टी ओ पी पता करो मैं एक छोटा कोश्चन लेकर चल रहे हैं आ असी है अगरा असी है असारा सौ हो गया 180 चुकटा के एंगल रहे गया पंजा या ता एंगल तरिक है नो करन्दा दूसरा अगरा असी है अचाली आनब्बे तिकोन दे तिन्ने कोन ना दा जोड 180 चाहे नो आए हल कर लो तै तो हड़े ते डिपेंड कर दा है तुसी है इसनू कि में हल करते हो ठीक नेक्स्ट एक होर बहुत वदे रिजल्ट है अपने को ले एक चतर पुछ चक्कर दे बारी स्थित है ते चक्कर उदे पुजामानू छूंदा है एथ है दो रिजल्ट ने पुजामान दा जोड दुजे जो जोडा रह गया ओ दे जोड दे की है बराबर है अपनी बुख दा कोश्चन दे चेक करके देखिए लेकिन रिजल्ट भी है मैं रिजल्ट लिख रहा है सिद्धा देखो कोश्चन आ आ गया आप पता कर मैं जी इस टाइब दे विज आ पंज आ आ अठ इन्ना दोहां दा जोड तेरा इन्ना दोहां दे जोड दे बराबर होगा तो एक सा आ गया जी तेरा माइनस सत बराबर छे मिटर आ या सेंटिमेटर जो भी योनिट आप पानो दिख्टे होई ने अगर ओ केंदर है इस सारे कोशन अपनी बुक दे विच ने मैं सिर्फ ये दास रहा है कि इन्नो आप आप आजे स्टेंडर्ड यूज कर सकने है ता जड़िया सनमुख पुजामा दोहारा केंदर ते कौन बांद है सनमुख पुजामा दोहारा केंदर ते कौन बांद है ओ आप अपस दे विच्च संपूरक होंदेने सप्लिमेंटरी होंदेने मतलब अगर अगर आप पैंट डिगरी है तो आकिना होगा 180 दे विच्चों आप पैंट रूं कटा दांगे अपना आंसर आज़ोगा तदोस्तों एह सी अपना 10th दा 10th chapter स्पर्श रिखामा थैंक यू